नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में बहुत बड़ी News के साथ हाजिर हूँ। दोस्तों, पंचायती राज चुनाव यानी कि पंच और सरपंचों के चुनाव जिन ग्राम पंचायतों में पहले चरण में आयोजित नहीं हुए थे, जो सात जनवरी को जो फॉर्म फिलअप किए गए थे और उन पर हाई कोर्ट का स्टे आ गया था और उन ग्राम पंचायतों में चुनाव नहीं हुए थे जो पहले चरण में होने थे, उन्हीं चुनाव के मद्देनज़र अब निर्वाचन विभाग ने महत्वपूर्ण प्रेस नोट रिलीज किया है। तो दोस्तों, पंचायत चुनाव की जो पंचायतें रह गई थी उनके चुनाव की डेट आ चुकी है। तो ये पूरा वीडियो उन्हीं के लिए रहने वाला है। राज्य निर्वाचन आयोग राजस्थान डेट अट्ठाईस दो दो हज़ार बीस, जिला निर्वाचन अधिकारी। तो इन इन जिलों की वो पंचायतें बच गई थी जहां पर चुनाव नहीं हुए थे और अब इनकी नई चुनाव तिथि है जो आ चुकी है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर विषय देख सकते हैं, पंचायती राज संस्थाओं पंच और सरपंच के आम चुनाव 2020 प्रथम चरण में प्राप्त व सुरक्षित अभिरक्षा में रखे गए नाम निर्देशन पत्रों वाली ग्राम पंचायतों के आम चुनाव प्रक्रिया को पूर्ण करवाने के संबंध में ये लेटर दिया गया है और इसमें पूरी की पूरी जानकारी दी गई है कि प्रथम चरण में जो पंच सरपंचों के जो चुनाव थे सात एक दो हज़ार बीस को लोक सूचना जारी की गई थी, जिसके अनुसार आठ एक दो हज़ार बीस को नाम और निर्देशन पत्र प्राप्त किए गए थे और 9 जनवरी को लास्ट डेट थी नामांकन वापस लेने की। तो उन्हीं के मद्देनज़र ये चीज़ की गई है। चुनाव चिन्हों का भी आवंटन कर लिया गया था और माननीय हाईकोर्ट के जो निर्णय थे उनको भी यहाँ पर देखा गया है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर उक्त आदेश के क्रम में 1119 ग्राम पंचायतों के पंच व सरपंच पदों के नाम निर्देशन पत्र निर्वाचन संबंधी दस्तावेजों को सुरक्षित अभिरक्षा में रखा गया है। ठीक है, तो दोस्तों ये यहाँ पर देखिए विशेष अनुमति याचिका जो चौबीस एक दो हज़ार बीस को जो है यहाँ पर आया था, जो हाई कोर्ट का जो देख सकते हैं आप लोग। ठीक है, अब देखिए दोस्तों इसमें जो जो डेट है वो देख सकते हैं। ठीक है, अब देखिए इसमें किया गया है, ये देख सकते हैं आयोग के संदर्भित पत्र नौ एक दो हज़ार बीस के अनुसार सील बंद कर सुरक्षित अभिरक्षा में रखे गए नाम निर्देशन पत्रों वाली ग्यारह सौ उन्नीस ग्राम पंचायत में से संलग्न सूची में अंकित सात सौ सात ग्राम पंचायत जिनका पुनर्गठन पुनर्सीमांकन पंचायती राज बाकी अधिसूचना दिनांक पंद्रह और सोलह ग्यारह दो हज़ार उन्नीस के पश्चात की गई अधिसूचनाओं से नहीं किया गया है, वह सरपंच व पंच पदों के पुनरारक्षण के बाद ही पूर्वानुसार उसी वर्ग जाति के लिए आरक्षित ये की गई हैं। ठीक है, तो इनका देखिए दोस्तों कब होंगे चुनाव और कोई भी यहाँ पे अड़चन नहीं है। मतदान दलों की रवानगी चौदह तीन दो हज़ार बीस को, तो चौदह मार्च को ये मतदान दल रवाना होंगे। मतदान की तिथि 15 मार्च को चुनाव होंगे दोस्तों। अब जिन ग्राम पंचायतों में चुनाव नहीं हुए थे, ठीक है। मतगणना की तिथि तो 15 तीन 2020 यानी 15 मार्च के दिन ही जैसे ही चुनाव खत्म होंगे, मतदान का समय खत्म होगा, उसके बाद ये यहाँ पर इनकी गिनती की जाएगी। और उप सरपंच के चुनाव की जो तिथि है 16 मार्च, यानी कि 16 मार्च को यहाँ पर उपचुनाव का, उप सरपंच का चुनाव कराया जाएगा, ठीक है। और ये आपका यहाँ पर 15 मार्च को आपके वोटिंग होगी, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर ये बड़ी अपडेट है पंचायत राज चुनाव को लेकर के, बहुत बड़ी न्यूज। और सभी ग्राम पंचायतें जो बच गई थी उनमें ये चुनाव होने हैं। तो यहाँ पर बड़ा अपडेट दिया है राज्य निर्वाचन आयोग ने, ठीक है। और सारी की सारी जानकारी इसमें दी गई है, देख सकते हैं आप लोग। 15 मार्च को चुनाव होने वाला है और उसके बाद आपका जो है 16 मार्च को आपका जो उप सरपंच का चुनाव ग्राम पंचायत मुख्यालय पर ये आयोजित किया जाएगा। तो दोस्तों ये बड़ी अपडेट है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दें और इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सभी का। और ये प्रेस नोट आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक नज़र आएगा, उस पर भी देख सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।